सबसे पहला decision जो Eon Musk ने Twitter खरीदने के बाद लिए पता है क्या था वो पराग अगरवाल को fire कर दिया बढ़ आपको पता है क्यों Eon Musk के पास पहले सी Twitter की 9.1% की ownership थी Eon Musk ने पहले कहा कि मैं Twitter खरीद रहूं और फिर बीच में उन्होंने back out सा कर दिया blaming Twitter की उसके पास बहुत सारे bots हैं, spam accounts हैं और fake accounts हैं Eon Musk के इस tweet के बाद पराग अगरवाल और Twitter की कुछ और officials ने बहुत सारी explanations दी जिससे Twitter की image थोड़ी से down जाने लगी But Eon Musk का motive था यह एक ऐसा social media network हो जहाँ पर freedom of speech हो और जो Twitter के उपर celebrities हैं जो famous accounts हैं वो बहुत ही कम tweet करते हैं और कुछ private email की conversations भी viral हो गए जहाँ पर Eon Musk का गुस्सा साफ देखा जा रहा था पराग अगरवाल is trying to please people but people will not be happy So यह सब भहस बाजी का कुछ तो होना ही था तो जैसी Eon Musk ने Twitter को खरीदा सबसे पहरी चीज़ की पराग अगरवाल और बाकी topics को fire कर दिया चलिए देखते हैं अब Twitter का आगे क्या होगा ब्लू टिक के बरे में जाने हैं तो यह वीडियो देखेगा तब तक लाइक कमेंट और शेयर कीजिए बताइए आपको यह वीडियो कैसे लगा